नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल अद्भुत स्टोरी चैनल में आपका हार्दिक स्वागत, मैं अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपको udal ka Vivah सुनाने जा रहा हूं। aalha, उदल, ढेबा, मलखान, लाखन। आज मैं आपको जो udal ka Vivah ध्यान से सुनिए, मुझसे कोई गलती हो तो क्षमा करिए। udal ka Vivah मैं संपूर्ण आपके सामने एक कहानी के माध्यम से आपके समक्ष पेश कर रहा हूँ। सभी माता और बहनों, बुजुर्गों, भाई और बहनों को हार्दिक मैं स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आपको पता है, महोबा नगर में राजा परमाल राज्य किया करते थे। उनके अधीन aalha, उदल, मलखान, मलखान की जो सिरसा के राजा थे मलखान, उनकी भी शादी हो चुकी थी, aalha की भी हो चुकी थी, रह गए थे उदल। उदल की शादी होने को थी। उदल एक समय के लिए शिकार खेलने के लिए निकलते हैं जंगल की तरफ। जब जंगल की तरफ उदल शिकार खेलने के लिए निकलते हैं, उधर क्या देखते हैं, उरही का राजा माहिल, मामा माहिल उधर से आते हुए मिले कि उदल, तुम्हारी भुजाओं में बहुत ताकत है, जो मुहर्रमगढ़ है, मुहर्रमगढ़ और उसे नरवरगढ़ भी कहते हैं, जहाँ के राजा मोतीमल हैं, उनकी एक बेटी है जिसका नाम है फुलबा। वो सुंदर है, इतनी सुंदर है, उसके समान कोई सुंदर नहीं है। क्या तुम उससे शादी कर सकते हो? वो तुम्हारी राह देख रही है। तभी उदल ने कहा, मामा कैसी बातें कर रहे हो? ये बातें सुनकर शाम को जब अपने महोबा के लिए लौटे, दरबार में लौटे, क्योंकि उदल उदास थे, कहा क्या दिक्कत है? राजा परमाल ने कहा। उदल ने कहा कोई दिक्कत नहीं है, मैं सकुल और कुशल हूँ। राजा ने कहा कोई बात नहीं, आज मैं आपको एक काम बताऊंगा, क्योंकि हम राजाओं की रीति होती है कि हमेशा कहीं न कहीं से युद्ध होते रहते हैं, इसलिए हमारे पास घोड़े कमज़ोर हैं। जाओ तुम घोड़े खरीद के लाओ काबुल से, और काबुल से घोड़े खरीद के लाओ।
ये बात सुनकर उदल से कहा, एक साथी को ले लो जो तुम्हें अच्छा लगे। उदल ने ढेबा को चुन लिया और ढेबा से कहा, चलो महाराज के लिए काबुल से घोड़े खरीदने चलें। घोड़ों का इंतजाम किया जाता है और और घोड़ों में असरपियाँ मोहरे भर लेते हैं। भरने के बाद में चल देते हैं काबुल के लिए। काबुल के लिए प्रस्थान करने लगे। चलते चलते रास्ते में क्या होता है, ऊधल का विचार बदल जाता है। ऊधल कहता है ढेबा से, ढेबा मेरी दिल की बात सुन लो। ढेबा कहता है, बताओ भैया उदल। कहता है, ये राज्य है मुहर्रमगढ़ नरबड़गढ़, यहाँ की बहुत ही सुंदर बेटी है जिसका नाम है फुलबा। वो सुना है मैंने कि पांच फूलों में तौली जाती है, मुझे उससे मिलना है, उससे शादी करनी है। अगर तुमने नहीं मिलाया तो मैं ये अटारी जो तलवार है तेग, मैं अपने मार लूँगा और मर जाऊँगा। इतनी बातें सुनकर ढेबा बोला, भैया क्यों चिंता कर रहे हो, कैसी बातें कर रहे हो? कहीं नहीं ढेबा, मुझे तो मिलना है तो मिलना है। चलते चलते पहुंच जाते हैं नरबड़गढ़ के फूल बाग में। जब फूल बाग में एंटर करते हैं अंदर, तो वो वहाँ की जो मालिन थी जिसका नाम था हिरिया मालिन, वो बोली उधल से, ढेबा से कि ये जनाना बाग है, इसमें केवल जनाने ही लोग रहते हैं, इसमें मर्दों का कोई काम नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ। कौन कहता है? हीरा हीरा मालिन उदल से, क्योंकि हीरा मालिन को नहीं पता था कि ये उधल है। हीरा मालिन को उदल ने पांच असरपिया दी। हीरा मालिन असरपियों के लेकर बहुत खुश हो गई। उसे लालच दिया, कहा जी पांच असरपिया तुम रख लो और मुझे इस बाग में टिका लो, क्योंकि बाग में एक कमरा था, उसमें उधल और ढेबा को अंदर लिटार लिया। उसके बाद में क्या होता है, जब सुबह का टाइम होने से पहले पांच असरपियाँ और दी। उधल ने कहा, जाओ मेरे घोड़ों के लिए दाना की व्यवस्था कर दो। वो बोली, नहीं, मुझे सुबह फुलबा के लिए फूलों का हार ले जाना पड़ता है। तो बोले उदल, मैं मालिन हूँ, मेरे ही यहाँ भी फूलों का काम होता है, मैं बना दूंगा हार, मैं बना दूंगी हार। तब वो दाने के लिए, घोड़े के दाना के लेने के लिए हीरा मालिन चली जाती है। उधर जो उदल थे वो हार बना रहे हैं, उसमें उन्होंने अपनी मोतियों का हार छिपा दिया, लाखों का। जब हार मोतियों को लाखों का छिपा दिया, मालिन भगती हुई उस हार को लिए पहुंच गई महल में। महल में पहुंच गई और फुलबा को हार दिया। जब वो फूलों में, पांच फूलों में रोज तुलती थी, जब वो पुरुष का छुआ हुआ हार उसने पहना, उसे नहीं मालूम था मालिन को इस हार में क्या है। वो फूलों से नहीं तुली, तुरंत मालिन से कहा, इस हार में क्या है, इसे किसने छुआ है, आज मैं तुल नहीं रही हूँ। जब हार को देखा, उसमें मोतियों का हार, हीरो से जड़ा हुआ हार। कहा, मालिन ये कौन है, किसने बनाया है, कौन इतना बड़ा है, ये लाखों करोड़ों का हार इसमें डाल दिया। अब मालिन करे तो क्या करे। मालिन कह रही है, महोबा में मेरी एक बहन है, वो बहन आई हुई है, उसके यहाँ महोबा में कोई गरीब नहीं है, सबके घर के बाहर दो दो घोड़े, दो दो, दो हाथी, कोई खाने पीने की कमी नहीं है, सोना चांदी इतना अपरंपार है, क्योंकि वहाँ के राजा परमाल हैं, उन पे पारस बटिया है जो लोहा छुअत सोना हो जाए, इसलिए महोबा शहर में कोई गरीब नहीं है। तो ये बात जब फुलबा ने सुनी, कहा तुम अपनी बहन को मेरे यहाँ ला सकती हो, लेके आना। अब वो वापस पहुंची और उदल से कहा, परदेसी अब एक समस्या खड़ी हो गई है कि बताओ मेरी तो कोई बहन नहीं है। उसने कहा कि तुम्हारी जो बहन है, मैंने कहा उसमें मोतियों का हार तुमने रख दिया, अब मैं अपनी बहन कहाँ से लाऊं। जब बहन कहाँ से लाऊं, तभी उदल बोले, हीरा मालिन तू चिंता मत करे, तू ये ले दस दस रुपया और ले, और जितना जनाना सामान होता है श्रृंगार का सब लेके आ। उदल ने सारा सामान मंगा लिया। उदल नर से नारी बन गए। अब ढेबा कहता है, तुमने मेरी नाक कटा दी, क्या तलवारों में जंग लग गई जो तुम नारी बन रहे हो? मैं तो ये कहूँगी जाके, कहूँगी जाके राजा के यहाँ। तभी उदल ने ढेबा को फिर से समझाया और नाक छिदा ली। उदल ने सारे काम जनाना बन गया और पीछे अपनी तेग तलवार ढुका ली और कहा, हीरा मालिन से हुक्म कर दो कि मैं डोली में जाऊंगी, मुझे कोई देखे ना। तुरंत डोली तैयार हुई, कहारों की डोली में ऊदल बैठ गए और बैठ के पहुंच गए हैं फुलबा के महल में। अब फुलबा पलंग पे बैठी हुई है। अब वो उदल सोच रहे हैं कि अगर हम पैरों की तरफ बैठेंगे तो मेरा अपमान होगा, क्षत्रिय धर्म नष्ट होगा। इसलिए वो वहाँ से उठे और सिर की तरफ बैठ गए। तभी फुलबा बोली कि तुम्हें यही सिखाया जाता है, तुम मेरे सिर पर बैठ गए हो। तभी मालिन बोली कि जो महोबा में राजघराने से जुड़ी हुई है, इन्हें सब लोग वहाँ इतना ही चाहते हैं, इसलिए तुम इनसे गुस्सा मत करो। तब क्या हुआ, उसने फुलबा ने उस मालिन से कहा, तुम चली जाओ, इन्हें मैं आज अपने पास रखूंगी और सुबह इन्हें भेज दूंगी, क्योंकि उसे नहीं मालूम था कि यही उदल है। अब शाम हुई, उससे बोलने लगी फुलबा कि बहना ये बताओ, महोबा में परमाल के कौन कौन लड़के हैं? तो कहा वहाँ उदल हैं, आल्हा हैं, माहिल हैं, आल्हा हैं, उदल हैं, मलखान हैं, लाखन जैसे विराट वीर वीर योद्धा हैं। बातें करते करते कहा, आल्हा की शादी मछला के साथ हुई है, मलखान की शादी गजना के साथ हुई है, सिर्फ उदल कुमारे हैं। तभी वो कह रही, उदल से तो मैं ही शादी करूंगी, क्योंकि उदल ने मुझे वरदान दिया था। फुलबा कह रही है कि ये बताओ उदल कितने अच्छे लगते होंगे, उदल की शक्ल कैसी है, उदल का चेहरा कैसा है। अब उदल स्वयं कह रहे हैं कि देख फुलबा, उदल की छवि और शक्ल मेरे जैसी है। उदल ने पूरी बात कह दी, मगर फुलबा नहीं पहचान पाई कि उदल हैं। सारी बातें जब फुलबा पूछती रही, सारा हाल पूछता रहा, पूछते रही फुलबा उदल से, उदल बताते रहे, लेकिन फुलबा को नहीं मालूम था कि यही मेरे पिया हैं, यही मेरे स्वामी हैं। जब रात बहुत हो गई, उदल को सो गए। जब सो गए, जैसे ही फुलबा का हाथ उदल पे पड़ा तो देखा, क्योंकि उदल का जांघिया दिख गया था फुलबा को। फुलबा क्रोध आई, उसने कहा ये क्या हुआ, ये तो कोई मर्द है। तुरंत चारपाई पर ही उदल को रस्सी से बांध दिया। जब रस्सी से उदल को बांध दिया फुलबा ने, उदल ने जब देखा कि ये तो मेरा भेद खुल गया, कहा अभी फुलबा कह रही अभी मैं अपने भैया मकरंद को बुलाऊंगी, तुझे कच्चा खिला दूंगी। जब ये शब्द सुनकर कहा, मेरी तलवारों में क्या जंग लग गई है। तुरंत उठे उधल झड़ाका खाके तुरंत रस्सियां तोड़ दी। कहा, तू मुझे ऐरा गैरा नत्थू खैरा समझ रही है, मैं हूँ उधल। तो देखा कि उधल तुम जनाना कि मैं तो तुम्हें देखना चाहते थे। तुरंत फुलबा उनके बहियों में बाहों में हाथ डालकर रोने लगी, हे स्वामी मुझे माफ़ कर दो। कहा, मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रहूंगी। तभी कहा उदल ने, चिंता मत करो, मैं एक माह के अंदर तुम्हें विवाह के ले जाऊंगा, तुमसे शादी करके ले जाऊंगा। उसके बाद में वहाँ से चल देते हैं बाग की तरफ और मालिन को फिर से वो आपकी दो सौ असरपियाँ देते हैं हीरा मालिन को और चलते हैं जंगल की तरफ। दोनों लोग ढेबा और वन में विचार कर रहे हैं कि मैंने तो सारा धन लुटा दिया है, अब हम क्या करूं। तभी ढेबा से कहता है उधल, मैं एक बहाना बनाता हूँ बीमारी का और कहेंगे बीमार सारा धन लग गया, अब मैं बताऊँ क्या करूँ। अब उधल ने खाना पीना सब छोड़ दिया और पहुंच जाता है महोबा नगर, महोबा में, जहां परमाल की कचहरी लगी हुई थी। ढेबा कहता है, क्योंकि जब ढेबा कहता है वहाँ पर ढेबा जाता है मलखान के वहाँ परमाल के दरबार में, और वो उधल अब वहाँ मलखान के पास पहुँचता है सिरसा में, क्योंकि उधल इतना बीमार हो चुका था, दिखावटी नाटक कर रहा था, क्योंकि उसने खाना पीना सब छोड़ दिया, क्योंकि वो कैसे कर सकता है अपने भाई से कि मेरी शादी करा दो। अब भाई aalha तो बीमार हो गया, कई उधल तो बीमार हो गए, काबुल से लग गए थे घोड़े लाने, सारा धन लग गया उनकी बीमारी में। अब राजा पल परमाल कह रहे हैं कि ढेबा जितना भी धन लगे मेरे उदल को सही कर दो। सारे लोग परेशान हो गए, माहिल भी परेशान हो गया कि ये कौन सी बीमारी है जो सही नहीं हो रही, क्योंकि बहुत बीमार रहने लगे थे उधल। जब उदल बहुत बीमार रहने लगे, कतई बिल्कुल चारपाई में मिल गए। अब जो महल की, जो मलखान की रानी थी जिसका नाम था गजना, उसने माता शारदा से, क्योंकि किसी को बीमारी समझ में नहीं आ रही थी, उसने माता शारदा को याद किया कि हे माता शारदा, मेरे देवर को क्या बीमारी है मुझे बता दो ना। जब ये बात सुनी माता शारदा ने कहा, तुम्हारी तुम्हारे देवर को कोई बीमारी नहीं है, सिर्फ इश्क की नैन की बीमारी है। ये काबुल गए थे घोड़े करने, इनने सारा धन फुलबा के ऊपर लुटा दिया। फुलबा से ये वायदा करके आए कि एक माह के अंदर मैं तुमसे शादी करके ले जाऊंगा। माता कह के इतनी बात अंतर ध्यान हो गई। तुरंत गजना पहुंची देवर के पास, कहा देवर से, देवर अब तुम ये नाटक सारा बंद करो, मैं तुम्हारी शादी करवाऊंगी। देवर बोले, अरे ये बात कैसे पता लगी तुम्हें? तो कहा, मुझे माता शारदे ने सब कुछ बता दिया, अब जल्दी से नाटक छोड़ो, जल्दी से मैं अपने आपके भ्राता मलखान से कहूँगी, आपका विवाह जरूर करवाऊंगे। तुरंत मलखान को बुलाया, कहा मेरा भाई सही हो गया। तुरंत मलखान के और गजना ने पैर पकड़ लिए कि मेरे देवर सही हो गए हैं, क्योंकि ये किसी से एक माह के अंदर विवाह करने का वायदा करके आए हैं, ये किसको बताऊं, तो इसलिए बीमार हो गए हैं। कहा मलखान ने, चिंता मत करो, मैं तुम्हारी शादी बलपूर्वक करवाऊंगा। तभी भाई उदल उठ गए और खाना पीने खाने लगे, सही हो गए। तुरंत जो थे मलखान पहुंचते हैं महाराज परमाल के दरबार में। परमाल से कहते हैं कि मुझे उदल की विवाह कराना है, मुझे कुछ फौज दो, नरबड़गढ़ पे युद्ध की संभावना है। aalha मना करते हैं और इंदल कहता है मैं अपने चाचा की बारात कराने के जाऊंगा। तभी aalha होते अपने बेटे इंदल को चाटा मारते हैं कि तुझे शर्म नहीं लग रही है, हमारे होते हुए तू जाएगा। फिर फौजों की तैयारी होती है, अब फौज चल देती है, सारी व्यवस्थाएं, सारा गढ़ पहुंच जाता है। नरबड़गढ़ पर जब उदल को दूल्हा बना दिया जाता है, कंगन पहना दिया जाता है, बारात चल देती है नरबड़गढ़ के लिए। जब नरबड़गढ़ का धुरा आता है, वहीं पर सारे लोग रुक जाते हैं और राजा परमाल का जो प्रतिनिधित्व करते थे, क्योंकि जो कचहरियाँ लगती थी वहाँ पे मांगलिक राजा aalha करते थे। aalha ने अपना दरबार लगाया और वहाँ पर पान का बीड़ा डाल दिया कि जो ये सूचना राजा मोतीमल को पहुँचाएगा उसे मैं पांच गांव इनाम में दे दूंगा। कोई उस बीड़ा को चबने को तैयार नहीं हुआ। तो वहाँ के लाखन कनौजी राय लाखन उठे और संग में उनका नाई था एपन बाड़ी, जो ले जाएगा एपन बाड़ी जो बीड़ा चबा लिया लाखन ने। लाखन ने घोड़ा लिया और एपन बाड़ी को लिया, जिसका नाम एपन बाड़ी था नाई, उसने बरंगे जिसे बोलते उसे लेकर पहुँचे जहां राजा मोतीमल का दरबार लगा था। कहा मैं महोबा नगर से आया हूँ, मुझे आपकी बेटी फुलवा की शादी अपने उदल से करना है। ये बात सुनकर आग बबूला हो उठ गए, क्योंकि सेना में और लाखन और एपन बारी कहने लगा, मुझे स्थान बता दो जहाँ पर मैं ये नेग रख दूँ। अब घनघोर युद्ध होने लगा। कहा, हमसे बचो मेरे राजाओं को। बाद में जब इतना भयंकर युद्ध हुआ, बहुत सेना पराजित हो गई, क्योंकि नाई एपन बारी ने इतनी सेना पराजित कर दी और कहा कि जहाँ के महोबे के नाई और सेना इतने ताकतवर हूँ, वहाँ के राजा कितना ताकतवर होगा। उसके बाद में ये सब लोग ये लाखन और एपन बाड़ी चला आता है राजा आल्हा के दरबार में, जहाँ आल्हा का दरबार लगा था। और तुरंत अब उसकी आग बबूला हो गई। उधर क्या होता है, जो मोतीमल था उसने अपने बेटे सूरज को बुलाया, कहा सूरज जाओ सेना को तैयार करो, युद्ध करो जाके। अब सूरज ने अपनी सेना को तैयार किया, युद्ध करने के लिए तैयार हो गया। और तैयार करते करते पूरी फौज को लेकर जैसे ही उन्होंने ललकारा, तुरंत आगे मलखान पहुँचे। मलखान ने जैसे ही उससे युद्ध किया, सारी सेना बच गई, केवल मलखान और सूरज का घनघोर युद्ध होने लगा। कहा, अपनी बहन को मेरे भाई उदल से विवाह कर दे, नहीं तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। सूरज कह रहा है नहीं छोड़ूंगा। सूरज कह रहा है मैं अपनी बहन की शादी उदल के साथ नहीं करूंगा। घनघोर युद्ध हुआ, सूरज की गर्दन काट कर सूरज को मार दिया। जब सूरज को महोबा वालों ने मार दिया, जब ये सूचना महोबे वालों ये सूचना जब नरबड़गढ़ के राजा मोतीमल को मिली, मोतीमल क्रोध आ गया और कहा, अपने बेटे मकरंद को तुरंत बुलाया, क्योंकि मकरंद को जब सूचना मिली तो तुरंत मकरंद भगवान भोलेनाथ के मंदिर में गया और कहा, हे भगवान भोलेनाथ, मैंने तुम्हारी इतनी तपस्या की है, मुझे वरदान दो अमर होने का। भोलेनाथ बोले कि महोबे वालों से तुम नहीं जीत सकते हो। महोबे वालों को उदल की पत्नी, उदल की शादी फुलबा के साथ तय होना है, तुम मान जाओ, मत युद्ध करो। अब उदल कह रहा है चिंता मत करो। जो था मकरंद शंकर जी से कह रहा, मुझे वरदान दो अमर होने का। भगवान शंकर कहते हैं कि मैं तुम्हें अमर होने का वरदान नहीं दे सकता हूँ। तो कहा नहीं, मैं यहीं पर मर जाऊंगा। तो भगवान ने कहा तुम्हें अमर होने का तो वरदान नहीं दे सकता हूँ, लेकिन जब तुम्हारा सिर कटेगा तुम फिर से जिंदा हो जाओगे, लगभग तुम पच्चीस बार जिंदा हो सकते हो। जब ये बात सुनकर तुरंत वो पहुंच गया युद्ध के मैदान में, खेतों के मैदान में, जंगलों के मैदान में, जहां पड़ा पड़ा था महोबे की सेवा को। और जैसी ललकारा का हाय कोई लड़ सके, तुरंत ये बात सुनकर आला की कचहरी लगी थी, तुरंत बीड़ा डाला कि कौन लड़ेगा। उसके बाद में तुरंत वहाँ के जो थे ताला सैयद पूरी सभा लगी थी, तुरंत पहुँच गए लड़ने के लिए फिर से लाखन। जब लाखन में और मकरंद में बार बार युद्ध हो रहा है, जैसी लाखन उसकी मकरंद की गर्दन को उड़ाते हैं, तुरंत देखते हैं कि उसकी तमाम गर्दन फिर से वो जिंदा हो जाता है। ऐसे कई बार गर्दन कटी, लाखन अचंभित पड़ गए। अब भाई जब वो बार बार जिंदा होता है तो लाखन सना का खाए गिर गए। जैसे ही उसने मकरंद ने बाढ़ मारा, लाखन मूर्छित हो गए वहां पर। तुरंत सेना भागी आला के पास गई कि लाखन मूर्छित हो गए। तुरंत उधर मकरंद ने लाखन को बंदी बना के और एक ढाई थी जो अंदर गड्ढा खुदा होता है, बक्सी बोली जाती, उसमें डलवा दिया। फिर ये बात सुनकर मलखान पहुँचे। मलखान ने जैसे ही कहा, मकरंद इधर आ, मुझसे युद्ध लड़ो। मकरंद और मलखान का युद्ध हुआ। युद्ध होते होते जब ये कहा, फिर से गर्दन कटती, फिर से जिंदा होती, फिर से कटती, फिर से जिंदा होती। उसके बाद में फिर क्या होता है, मकरंद ने महल को भी बाढ़ मार कर बंदी बना लिया और उसी भक्सी में डाल दिया। अब फिर फौज भागी। अब कौन बचा था? उदल ने अपना कंगन उतारा, उदल पहुंच गए और उधर तहार पार्थ मतलब जार सारी सेनाओं को बंदी बन गया। अब बचे उदल। जैसे ही उदल ने अपनी तलवार उठाई और पहुंच गए मकरंद से लड़ने के लिए। उधर जब उदल ही बचे थे, तुरंत क्या होता है, आला ने तुरंत महोबा के लिए एक पत्र भाई भेजा चिट्टे के लिए कि हमारा बेटा इंदल को जल्दी भेजो, युद्ध लड़ना है, क्योंकि अब कोई नहीं बचा है, सारे लोग बंदी बन चुके हैं। क्योंकि आला को वरदान था, आल्हा तलवार नहीं उठा सकते थे, तेग नहीं उठा सकते थे, क्योंकि जब वो तेग उठाते तो बारह वर्ष तक सूखा पड़ जाता था। माँ शारदे का आशीर्वाद था। जब उधल लड़ने लगे, उधर इंदल तुरंत खबर मिली, तुरंत आया। उसने उदल को लड़ते हुए देखा कि उसकी गर्दन कटती है मकरंद की, मकरंद तुरंत जिंदा हो जाए। कहा कि अरे मनुष्य हो तो उससे युद्ध करना चाहिए, ये भूतों से कौन युद्ध करेगा। जो गर्दन कटी वो जोड़ते हुए भगवान शिव को इंदल ने देख लिया कि ये भगवान शिव शंकर कर रहे हैं, इसकी गर्दन को बार बार जोड़ रहे हैं। जब भगवान ने देखा, इंदल ने देखा कि ये शंकर जोड़ रहे हैं, क्योंकि इंदल भी माँ शारदे का बहुत बड़ा भक्त था। तुरंत अब क्या होता है, तुरंत इंदल भागा, क्योंकि जो उदल थे उदल को भी बंदी बना लिया। सबसे पहले उदल को उसने बंदी बनाया। जैसे ही पहले से जब गर्दन काटी उदल ने, तैसे ही भगवान शिव शंकर के पास पहुंचा। इंदल के ये क्या कर रहे हो डोकर, उन्हें भगवान शिव को आप शब्द कहे, कहा जल्दी से यहाँ से चले जाओ, बहुत मामला खराब हो जाएगा, तुम ही इसे जिंदा कर रहे हो। जब ये बात भगवान शिव ने खड़े, भगवान शिव के पीछे इंदल पड़ गया। भगवान शिव को भागते ही रास्ता दिखानी, भगवान शिव भाग गए। अब जब उधल को भी उसने बंदी बना लिया, तब इंदल ने तलवार लगा के जैसे इंदल और मकरंद का युद्ध हुआ कि बच्चा तुम मुझसे क्या युद्ध लड़ेगा, मैं तो तुझे क्षण में ही मार दूंगा। कि अब तू मुझे क्या मारेगा, तेरी जो शक्ति थी मैंने उसको ही भगवान शिव को भगा लिया युद्ध में, अब तू किसके ऊपर लड़ेगा। अब इंदल ने मकरंद को मारा, तलवार मारकर गर्दन काट दी। अब गर्दन जिंदा ही नहीं बची, क्योंकि भगवान शिव वहां से भाग गए थे। अब जो नरवरगढ़ था उसमें कोई नहीं बचा था, परास्त कर दिया था। अब जैसे उनका भतीजा पहुंचता है, अपनी चाची फुलवा जो अटारी पर देखी, तुरंत अपनी चाची के पैर स्मरण किए कि मुझे बताओ मेरे सारे लोगों को कौन सी भक्सी में डाल दिया गया। तो बताया फुलवा ने सारे लोगों को छुटाया। उसके बाद में मामा माहिल क्या काम करता है, पहुंच जाता है राजा नरवरगढ़ के यहाँ, कहता है इन बनाफरों से तुम क्यों शादी कर रहे हो अपनी लड़की की, ऐसा करो तुम इन्हें भावरों के भामरों के लिए बुलाओ और नीचे गड्ढा खुदवाओ, उस पर चटाई बिछवाओ, नीचे बारूद लगा दो, जिससे ये भस्म हो जाएंगे। राज मामा माहिल ने चुगलखोरी नहीं चूकी और पहुंच जब कहा राजा से, राजा ने ऐसा ही किया। राजा के पास जो कुछ सिपाही बचे थे उन्होंने भावर के लिए बुलाया और बम फटने लगे, क्योंकि ऊधल आल्हा मलखान जैसे वो पहले से छुट चुके थे, आपस में समझौता हो गया। जैसे ही पहुंचे, क्योंकि राजा ने फिर से ये चाल चली, तभी आल्हा ऊधल सब लोग समझ गए मामा माहिल की चाल है। तुरंत फिर भावरों पर फिर तलवार ठक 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 तलवार चलती है, टेगा टक टक चलता है। चलते चलते जब तलवार चली, फिर से सेना को परास्त कर दिया। अब राजा नरवरगढ़ को महोबे के सेना के सामने उदल मलखान ढेबा सैयद के सामने झुकना पड़ा। बलपूर्वक फुलवा की शादी करनी पड़ी। इस udal ka Vivah फुलवा के साथ हो गया। तुरंत महोबे के लिए रवाना हो गए। ये था फुलवा की शादी उदल के साथ कैसे हुई और मछला की शादी, आल्हा की शादी मछला के साथ हुई थी, मलखान की शादी गजना के साथ हुई थी जिसे गजमोतनी भी कहते हैं, और जागन की शादी कसौटी गढ़ से हुई थी जो aalha udal का भांजा था। अगर आपको ये मेरी छोटी सी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझसे कोई गलती हो तो अपना बच्चा समझकर क्षमा, क्षमा कर देना। फिर मिलते हैं एक नई आल्हा तर्ज के साथ। जय श्री राम, जय माँ शारदे माता की जय।